नमस्कार दोस्तों, मैं pushpendra singh आज की वीडियो में लेके आया हूं आप सभी के लिए बहुत स्पेशल वीडियो। और इस स्पेशल वीडियो के अंदर क्या Binance यहां पर क्रैश हो जाएगा, इसका पूरा अपडेट आपको देने वाला हूं। क्या यहां पर क्या है कि जो स्टेबल कॉइन है वो बंद हो जाएंगे, क्या हमें यहां पर विड्रॉल कर लेना चाहिए, पूरा पूरा मैथमेटिक्स, पूरी पूरी सारी डेफिनेशन, क्या कैसे सिस्टम वर्क करता है, सब कुछ बताने वाला हूं। बस 10 से 12 मिनट, अगर अभी टाइम नहीं है तो बाद में देखना, क्योंकि ये जल्दबाजी वाली वीडियो नहीं है। इसमें क्या है कि सारा का सारा स्टेबल कॉइन का फंडा आपको पता चल जाएगा, आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी दूसरी वीडियो देखने के लिए। और इसीलिए क्या है कि इसको मैंने एज ए एजुकेशनल कंटेंट बनाया है। सीधे चलते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ में स्क्रीन के ऊपर। चैनल को सब्सक्राइब कर लो बिना कहे और वीडियो को लाइक कर देना अगर ये वीडियो पसंद आई हो। और आज की वीडियो में कोई डाउट बचेगा ही नहीं। सीधा यहां पर चलते हैं स्टेबल कॉइन के बारे में। सबसे पहले कवर करते हैं, क्योंकि जो Binance की फंड है उसमें जुड़ा हुआ है स्टेबल कॉइन का नाम। तो स्टेबल कॉइन का नाम जुड़ा हुआ है तो पहले समझते हैं स्टेबल कॉइन क्या होता है, कैसे काम करता है, फिर चलते हैं यहाँ पर सीधे स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करते हुए कंक्लूजन के ऊपर। स्टेबल कॉइन क्या है? स्टेबल कॉइन एक cryptocurrency which has a value that is pegged और tied to that of another currency. Simple तरीके से समझते हैं, कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन में नहीं जाते। आप यहां पर देखेंगे जैसे इंडिया में रह रहे हो, इंडिया में इंडिया की जो फिएट करेंसी है वो है आईएनआर, यूएस की है यूएस डॉलर, कनाडा की है कैनेडियन डॉलर, सिंगापुर की है सिंगापुर डॉलर, दुबई की है दिरहम, मलेशिया की है रिंगिट। तो ऐसे ही हर कंट्री की अपनी अपनी एक करेंसी है जो कि वहां की क्या है कि गवर्नमेंट प्रिंट करती है। अब स्टेबल कॉइन के अंदर क्या होता है, जैसे कि हम बात करें यूएस डॉलर की, तो यूएस डॉलर वन डॉलर के आस लगभग क्या है कि इंडियन रुपीज़ के अकॉर्डिंग 83, 82 के आसपास होता है, वो चेंज होता रहता है थोड़ा बहुत। अब 82 रुपीज़ का एक आपका यूएस डॉलर है, एक यूएसडीटी की वैल्यू भी लगभग सेम है, थोड़ा बहुत Premium चलता है plus minus depending on the demand. अब एक क्या है कि यहाँ पर एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने क्या किया, एक बैंक अकाउंट खोला और उसके अंदर यूएस डॉलर रखे, उस यूएस डॉलर के अगेंस्ट में उसने स्टेबल कॉइन प्रिंट कर दिए, एक ऐसा कॉइन जिसकी वैल्यू स्टेबल रहे, टाइड रहे। अगर आप यहां देखोगे ये कह रहा है कि टाई रहे, किससे टाई रहे, वहां की लोकल करेंसी से। अब यूएस डॉलर अगर कल को 90 रुपीज का हो जाता है, राइट, तो आपकी जो करेंसी की वैल्यू, जो आपके स्टेबल कॉइन की वैल्यू है वो 90 रुपीज की हो गई, क्योंकि उसकी वैल्यू यूएस डॉलर के अगेंस्ट सेम रहेगी। जो, जो भी यूएस डॉलर की वन यूएसडी की वैल्यू होगी वही क्या है कि वन यूएसडीटी की वैल्यू रहेगी या बीयूएसडी की वैल्यू रहेगी। तो ये कैसे काम करेगा और ये क्यों फंड के बारे में आपको जानना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Stable coin are crypto currencies whose value is pegged और tied तो यहाँ पर क्या है कि वैल्यू पैग हो गई, राइट, आपस में, क्योंकि अगर यहाँ पर डॉलर कम जाता है ज़्यादा जाता है उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मेन क्या है कि जो भी डॉलर की वैल्यू होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या है कि स्टेबल कॉइन काम करेगा। जैसे बहुत सारे इंडिया के अंदर यूजर क्या करते हैं, वो आईएनआर क्या है कि कम होता रहता है, ज़्यादा होता रहता है, तो वो क्या करते हैं कि आईएनआर को होल्ड करने की बजाय वो क्या है कि यूएसडी में अपना पैसा रख लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि जब यूएसडी में के अंदर पैसा रख लेते हैं तो यूएस डॉलर की वैल्यू आईएनआर के अगेंस्ट बढ़ती है हमेशा। तो लगभग आप पहले देखोगे अब 63 का डॉलर हुआ करता था, फिर 73 का, अभी 83 के आसपास आ चुका है। तो लगभग क्या है कि एक काफ़ी स्पीड से यूएस डॉलर यहाँ पर बढ़ रहा है। आपने फाइनेंस मिनिस्टर का एक बयान सुना होगा कि यहाँ पर क्या है कि जो उन्होंने रुपये और डॉलर के बीच में बयान दिया था उसको मैं रिपीट नहीं करना चाह रहा। तो stable coin may be pegged to a currency like the US dollar और the price of commodity such as gold. बहुत सारे आपने अभी रिसेंट में एक, यहाँ पर रसिया की तरफ से एक बयान आया था कि हम यहाँ पर क्या है कि यूएसडीटी बना रहे हैं, मतलब यहाँ, यहाँ पर क्या है कि स्टेबल कॉइन बना रहे हैं एक जो कि गोल्ड से पैक्ड होगा। गोल्ड की वैल्यू बढ़ेगी तो स्टेबल कॉइन का, का, का वैल्यू बढ़ेगी, अगर गोल्ड की वैल्यू कम होगी तो स्टेबल कॉइन की वैल्यू कम होगी। तो ऐसा वो बनाने जा रहे हैं। अब यहाँ पर क्या होता है स्टेबल कॉइन के लिए, मैंने यहाँ पर बताया आपको, stable coin are the attempt to create a cryptocurrency token with a stable price. Again वो प्राइस जो क्या कि चेंज नहीं होगा, स्टेबल रहेगा, राइट। जब क्या होता है जैसे bitcoin डाउन जाता है या हमें लगता है कि अच्छा यहाँ पर ऑल्ट के अंदर प्रॉफिट बुक कर लिया, तो हम बैंक में ना लेने की बजाय हम क्या कि उसको स्टेबल कॉइन में रख लेते हैं, क्योंकि जब भी हम यहाँ पर स्टेबल कॉइन को सेम सेल करेंगे तो हमें लगभग सेम वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पर ये काम कैसे करता है थोड़ा सा इसको और समझते हैं डिटेल के अंदर। करंट लैंडस्केप, अगर मैं करंट लैंडस्केप की बात करूं तो यहाँ पर क्या है कि जैसे टेथर है, ट्रू यूएसडी है, जेमिनी है, डिफरेंट डिफरेंट तरह की ऑर्गेनाइजेशन है और काफ़ी सारी डिसेंट्रलाइज ऑर्गेनाइजेशन भी है जो कि क्या है कि ये वाला काम करती है, जो आपको क्या है कि एक तरीके से आपको मिंटिंग करती है। और मिंटिंग क्या होता है, एक मिंटिंग एक प्रोसेस होता है जिसके थ्रू क्या है कि आ, जैसे आपके बैंक के अकाउंट के अंदर जैसे ऑर्गेनाइजेशन है तो ऑर्गेनाइजेशन के बैंक के अकाउंट के अंदर अगर वन मिलियन यूएस डॉलर पड़ा हुआ है तो वो वन मिलियन ही यूएसडीटी प्रिंट करेगी, वन मिलियन ही स्टेबल कॉइन प्रिंट करेगी। और जब लोग क्या है कि सेल आउट करना चाहेंगे, लोग स्टेबल कॉइन को बेचना चाहेंगे, तो वो क्या है कि जो उनका पैसा है वहीं से क्या है कि विड्रॉल दे देगी। तो ये एक प्रोसेस को बोलते हैं हम जनरली मिंटिंग, मिंट करना, राइट। अब यहाँ पर इसको एक एग्जाम्पल की तरफ समझते हैं। Category of stable coin fiat. तो यहाँ पर क्या है कि ऐसी कैटेगरी एक तो यहाँ पर क्या है कि जो फिएट है, जैसे आपका डॉलर है, डॉलर के अगेंस्ट में आपका टेथर है, तो ये आप देखोगे यहाँ पर ये तराजू को लगाया गया है यहाँ पर बैलेंस करने के लिए कि देखो दोनों की वैल्यू क्या है कि सेम है, दोनों यहाँ पर बराबर है। और stable coin is backed by asset like fiat currency, gold और, और एनी Cryptocurrency. तो बहुत सारे ऐसे स्टेबल कॉइन आए मार्केट के अंदर जो करेंसी से, जैसे लूना वाला आपने देखा होगा वो क्रैश हो गया। क्यों, क्या क्रैश का रीजन था? क्योंकि वो लूना से पैक्ड था और लूना क्रैश हुआ तो वो उसको भी लेके गया।
अब यहाँ पर टाइप ऑफ स्टेबल कॉइन, जैसे फिएट बेस्ड हुए, आपके नॉन कोलेटराइज बेस्ड हुए, कमोडिटी बेस्ड हुए, गोल्ड बेस्ड हुए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के यहाँ पर क्या है कि स्टेबल कॉइन्स है। अब यहाँ पर न्यूज आती है Binance की तरफ से, Paxos to stop minting stable coin BUSD following regulatory action. BUSD के अंदर कुछ इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं जिसके अंदर उन्होंने क्या किया, मिंटिंग को रोक दिया। अब मिंटिंग क्या हुई? मिंटिंग ये हुई कि आप नया कॉइन यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से मिंटिंग स्टॉप का मतलब हुआ कि नया आप नहीं प्रिंट कर पाओगे, लेकिन जो आपके पास पुराना है, क्योंकि बैंक में तो पैसा पड़ा हुआ है उतने का, वो पुराना आपका चलेगा पर नया नहीं आएगा। अब नया नहीं आएगा तो मार्केट के अंदर कोई बीयूएसडी कोई क्रैश तो हुआ नहीं बहुत बड़े लेवल के ऊपर, दस पाँच सेंट का फर्क कोई ब-, ब-, बड़ी बात नहीं है, वो तो चलता रहता है। अब क्योंकि इन्होंने यहाँ पर रिडम्पशन नहीं रोका, जब रिडम्पशन नहीं रोका यहाँ पर तो आपका बीयूएसडी सेफ है, राइट, आप उसको किसी में कन्वर्ट कर लो अभी, क्योंकि आप उसको रिडीम तो करा सकते हो। खाली क्या हुआ है कि नया बीयूएसडी यहाँ पर नहीं बनेगा, नया यहाँ पर प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि जो बैंक है उसने मिंटिंग सर्विस बंद कर दी है। तो इसमें फंड की बात कहाँ से आ गई? तो मार्केट के अंदर it was reported on Sunday that the SEC SEC also intend to sue, तो यहाँ पर सू करने वाली है पैक्सोस को for selling BUSD as an unregistered security. ये कह रहे हैं कि ये कोई सिक्योरिटी नहीं है, ये अनरजिस्टर्ड है, ये रजिस्टर्ड नहीं है, और ये जो प्रोसेस चल रहा है पूरा पूरा एक तरीके से गलत है, इनका ये मानना है। अब ऐसे में क्या है कि इन्होंने क्या है, कोई कार्रवाई यहाँ पर यूएसडीटी के अंदर नहीं करी, यूएसडीसी के अंदर नहीं करी, लेकिन उन्होंने यहाँ पर बीयूएसडी के लिए ऐसा खोल दी। अब यहाँ पर क्या है कि जो सीजी है Binance के सीईओ, उनका बयान है यहाँ पर भैया कि ये मैं प्रिंट नहीं करता हूँ, मैं बनाता नहीं हूँ, ये पैक्सोस एक कंपनी है, stable coin issuer Paxos will stop minting. Binance क्या है कि सिर्फ क्या है कि एज ए सर्विस दे रहा है, उसको उसके एक्सचेंज के ऊपर लिस्टेड है, बाकी क्या है कि जो पैक्सोस है जो थर्ड पार्टी है वही इसमें क्या है कि डील करता है, उसी का काम है सारा कुछ, इसमें मेरा कुछ इससे लेना देना नहीं है। इसी वजह से क्या है कि बीयूएसडी अगर आप Binance का bnb देखोगे थोड़ा सा क्रैश हुआ, फिर रिवर्ट बैक आ गया 392 के आसपास, फिर वापस आ चुका है। तो मार्केट क्या है कि दोबारा से यहाँ पर क्या है कि पॉजिटिव तरीके से रिएक्ट करने लगी है। अब हमें क्या करना है, बात आती है यहाँ पर, तो हमें क्या करना है, सिंपली अभी जो बीयूएसडी है सेवर साइड उसको कन्वर्ट कर लो यूएसडी के अंदर, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन चल रही है। इन्वेस्टिगेशन में क्या होता है किसी को नहीं पता रहता क्या पॉजिटिव आउटकम आएगा या नेगेटिव आउटकम आएगा। मान चलो कल को मेरी इन्वेस्टिगेशन होने लगी कुछ भी, तो आप ऑब्वियसली क्या कि मुझसे दूरी बना के रखोगे, कहीं पता ना चले कि इसका नाम भी आए और ये हमारा भी नाम ले दे, राइट। तो ऐसे में क्या है कि हमें क्या करना है, हमें थोड़ी दूरी बना के रखनी है और बाकी यहाँ पर कोई घबराने वाली बात नहीं है। बहुत सारे यूजर्स ऐसे हैं जो टेंशन में, टेंशन के चक्कर में बेचारे काफ़ी सारे तो ऐसे भी होंगे जो वैलेंटाइन डे नहीं मना पा रहे होंगे, इतने इंपॉर्टेंट डे को यहाँ पर इग्नोर कर पा रहे होंगे। तो भाई यहाँ पर कोई घबराने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि इस तरीके से प्रोसेस वर्क करता है, सिर्फ यहाँ पर मिंटिंग स्टॉप हुई है, नथिंग एल्स।
बीयूएसडी बंद हो जाएगा, अब मेरा तो बीयूएसडी में पैसा है, अब क्या होगा मेरा, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। ये यहाँ पर पूरा पूरा प्रोसेस, यहाँ पर क्या है कि जो स्टेबल कॉइन है उसकी मिंटिंग बंद हो रही है, दैट्स इट. इतनी सी न्यूज है, इतनी सारी चीज़ें हैं। पूरा प्रोसेस आपको उम्मीद करता हूँ समझ आ पाया हो कि क्या स्टेबल कॉइन होता है, कैसे वर्क करता है, कैसे प्रिंट होता है, कैसे सारी चीज़ें इसके अंदर वर्कआउट होती हैं। अब there are lot of stable coins like USDT है आपका, यूएसडीसी है, टीयूएसडी है। तो ऐसे ही क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट तरीके की ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पर काफ़ी सारे डिसेंट्रलाइज ऑर्गेनाइजेशन भी हैं जिनके थ्रू क्या है कि ये पूरी पूरी मिंटिंग प्रोसेस यहाँ पर क्या है कि वर्कआउट करती है। और बहुत सारी कंट्री अपना स्टेबल कॉइन लॉन्च कर रही है, इंडिया को भी लॉन्च करना चाहिए, क्योंकि इंडिया अगर लॉन्च करेगी तो कल को क्या है कि इंडियन बैंक में हमारा पैसा रहेगा। बट यहाँ पर क्या है कि इंडिया हर काम क्या है कि थोड़ा स्लो करती है, क्योंकि जब हमारे यहाँ कंप्यूटर आया था, कंप्यूटर का भी यहाँ पर ये बोला था भैया ये तो बहुत ख़राब है, इससे जॉब चली जाएंगी। एआई आया तो उसके लिए भी बोलेंगे, Crypto के लिए भी बोलेंगे। अब फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई दे रही हैं। तो थोड़ा सा हमारे यहाँ टाइम लगता है चीज़ों को। उम्मीद करता हूँ कि आज का कंटेंट पसंद आया होगा। तो यहाँ पर कोई घबराने की बात नहीं है, Binance वर्ल्ड का टॉप एक्सचेंज है। सिर्फ क्या है कि स्टेबल कॉइन के प्रोसेस को समझो और यहाँ पर दूसरे कॉइन के अंदर डाइवर्ट हो जाओ, दैट्स इट. मिलते हैं अगली अपडेट में। Thank you very much.